क्यों बुलाया मुझे यहाँ?
किसी वक्त यहां पर एक मंदिर हुआ करता था, लेकिन अब वो मंदिर खंडर में तब्दील हो गया। लेकिन फिर भी आज यहां पर भगवान की शक्ति का वास है। जिस इंसान की आत्मा मर चुकी हो वही इंसान यहां पर आकर झूठ बोल सकता है। मेरी बात का विश्वास करो, क्योंकि तुम्हें ऐसा लगता है कि रुद्र भैया का खून मैंने किया। निहारिका, मैं ऐसा कैसे कर सकता हूं? प्लीज मेरी बात का विश्वास करो।
अच्छा, तुमने यहाँ मुझे सच और झूठ का पाठ पढ़ाने के लिए बुलाया है। क्या कह रहे थे तुम? यहाँ पर सिर्फ वही इंसान झूठ बोल सकता है जिसकी आत्मा मर गई हो। वो बेगैरत इंसान जो अपने भाई का हत्यारा हो, क्या उसकी आत्मा मरी नहीं है? अरे गैरत है तो अपना गुनाह कबूलो। इस खंडर में अपनी खंडित आत्मा का सहारा लेकर झूठ मत बोलो ध्रुव। तुम सच सुनना चाहते हो? सच मैं बोलती हूँ तुमसे। तुम्हें देखकर मेरे दिल में आग लग जाती है और मेरा मन करता है कि मैं तुम्हें, कि जैसे तुमने मेरे रुद्र की सांसें रोकी थी वैसे ही मैं तुम्हारी सांसें रोक दूं। लेकिन मैं क्या करूं ध्रुव, मैं तो तुम्हें इतनी आसानी से मार भी नहीं सकती, क्योंकि अगर तुम्हें इतनी आसानी से मुक्ति मिल गई तो मेरे दिल को कभी सुकून नहीं मिलेगा।
निहारिका, मेरी बात का विश्वास करो। रुद्र भैया को मैंने नहीं मारा, मैं अपने भाई को कैसे मार सकता हूं?
मैं तुम्हारे बुलाने पर यहां इसलिए आ गई क्योंकि मुझे लगा था कि तुम अपना गुनाह कबूल कर लोगे, लेकिन तुम तो अपनी बेगुनाही का ढोल पीटने में लगे हो, तो मुझे इन बातों में कोई दिलचस्पी नहीं है।
देखो प्लीज प्लीज मुझे बताओ कि रुद्र भैया कहां पर है। हम दोनों भाई मिलकर साथ में बैठकर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे।
बंद करो अपना झूठा नाटक, और अब मैं तुम्हारे यहाँ एक भी झूठ सुनने के लिए और नहीं।
निहारिका, जब तक तुम मुझे ये नहीं बता देती कि रुद्र भैया कहां पर है, तब तक मैं तुम्हें यहां से नहीं जाने दूंगा। बताओ मुझे कि रुद्र भैया कहां पर है।